राजस्थान की लाल डाइरी बड़ी चर्चा है बड़ी चुर्कियों में मुख्य मंत्री का अपना बेटा के लिख कर देने को तयार है पापा की सरकार इस बार नहीं आने वाली अरे गहलो जी क्या हो गया आपका जादू आपके बेटे पर फिर नहीं चल रहा है गया जैलो जी कौनी मिलाए वोट जी फिछले कई महिडों से राजस्थान की लाल डाइरी बड़ी चर्चा है बड़ी चुर्कियों में लाल डाइरी में कौन्ग्रेस के अपने ही नेता ने कौन्ग्रेस के कूशासन की इस कछा को पूरे विस्तार से लिखा है और तभी तो मुख्य मंत्री का अपना बेटा ये लिकर देने को तयार है कि पापा की सरकार इस बार नहीं आने वाली अरे गहलो जी क्या हो गया आपका जादू आपके बेटे पर भी नहीं चल रहा है क्या और इसलिए तो भाज़े पाजों कहती है ना गहलो जी कौनी मिलाए वोड जी ये उनका बेटा भी वो ही कह रहा है अब तो बेटे नहीं बोल दिया है पापा जी कौनी मिलो वोड जी तो मारवार के नागोर के आप युवास साथी मुझे बताएं ये पापा की सरकार को बिदाई देंगे क्या ये जादूगर की सरकार को बिदाई देंगे क्या सीम के बेटे की इच्छा पूरी करेंगे ना पक्का करेंगे मेरे परिवार जनो एक तरफ कॉंग्रेस के पास लूट का लाइसेंस है वहीं दूसरी तरफ मोदी का गारंटी कार्ड है आपका किस पर भरोसा है मोदी के गारंटी कार्ड पर पूरा देश भरोसा करता है तो उसके कुछ ठोस कारण है हवाबाजी नहीं है जमीनी सच्चाई है और एक एक गारंटी पूरा करने के लिए समय का प्रत्तेक पल दिन राप आपको किये हुए बादे पूरे करने के लिए खपा दिये है भाजपा ने गारंटी दी थी कि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाएंगे 370 हटाएंगे मोदी ने गारंटी पूरी की की नहीं की मोदी ने गारंटी पूरी की या नहीं की बाजपा ने गारंटी दी थी कि अयो ध्या में बव्य राम मंदे का अंदेर बाड होगा ये गारंटी पूरी हुई की नहीं हुई ये गारंटी पूरी हुई की नहीं हुई आन बान चान के साथ पूरी हुई की नहीं हुई बाज़पा ने गारंटी दी थी कि तीन तलाग को खत्म कर देंगे तीन तलाग को खत्म कर देंगे मोदी ने ये गारंटी पूरी की या नहीं की जरह अब माता ये बहने बताई ये पुरा क्या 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 नहीं क्या माता और बेहनों की इज़त बताने का काम किया का नहीं किया मुस्लिम कन्याओं को सम्मान दिलाने का काम किया का नहीं किया मुस्लिम बेटी के बाप को चेंड से निंद मिले ऐसा काम किया का नहीं किया और कुछ लोगों को लगता है मैं जब तीन तलाग की बात करता हूँ तो सिरफ मैं मुस्लिम महिलाओं के लिए कह रहा हूँ वो तो है ही जब तीन तलाग का कानून बना तो मुस्लिम माबाब बहन का भाई उनको भी स्षाता मिली कि अच्छा हुआ अब बेटी को शादी करके भेजेंगे और आठ दत साल के बाद बेटी वापिस नहीं आएगी बहन को शादी करेंगे और तीन तलाग के कान वापिस नहीं आएगी भाई भी खुश है पिता भी खुश है और वो बेटी भी खुश है कि इतने सालों के बाद उसको सम्मान से जीने का अवसर मिला है ये मोधी की गारंटी होती है बाजपा ने गारंटी दी थी कि लोग सभाव और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन देगे आप मुझे पताईए ये गारंटी पुरी हुई कि नहीं हुई गारंटी पुरी हुई कि नहीं हुई